हाँ तो गाइस, कुछ ही दिनों में अभी holi आने वाली है। इसके लिए देखो मैंने अभी से ही holi के गैजेट्स खरीदना स्टार्ट कर दिया है। ये बॉक्स के अंदर मैं बहुत सारे holi के गैजेट्स खरीद के लेके आ चुका हूँ, एक से बढ़कर एक गैजेट्स है। आज फटाफट से इनको अनबॉक्स करके प्रॉपर तरीके से टेस्ट करेंगे और देखेंगे कौन सा holi का गैजेट एकदम बढ़िया, एकदम परफेक्ट तरीके से काम करेगा। चलो फटाफट से बॉक्स के अंदर से निकालते हैं holi के गैजेट्स। बॉक्स को मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। ओके, बॉक्स ओपन हो चुका है। यार आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस को भी जरूर से दबा देना। देख रहे हो गाइस, 2024 के holi के गैजेट्स है बॉक्स के अंदर। आज काफी ज्यादा मजा आने वाला है, वीडियो लास्ट तक जरूर से देखते रहना। सबसे पहले वाला गैजेट मैं दिखाने वाला हूँ, ये है गुलाल लॉन्चर। ये आ जाता है तोता ब्रांड की तरफ से। भाई इसके अंदर एक बहुत ही तगड़ी वाली चीज रखी है, holi में एकदम मजा ही आ जाएगा। तो ये रहा हमारा पहला गैजेट, तो इसको फिलहाल मैं रखता हूँ साइड में। दूसरी वाली चीज बता देता हूँ, ये है holi गुलाल बॉम्ब। अभी जो मैंने आपको लॉन्चर दिखाया है ना, उसके अंदर ये वाले गुलाल बॉम्ब आ जाएंगे। इसको हम लोग उसके अंदर रख के यूज कर सकते हैं या फिर खाली भी यूज कर सकते हैं। तो इसको किस तरीके से यूज किया जाता है तो अभी मैं आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूँ। अभी एक और है मेरे पास, ये है एक्सबो। ये भी तोता ब्रांड की तरफ से ही है। इस तरीके का एक बो होता है इसके अंदर और इसको हम लोग holi में भी यूज कर सकते हैं। भाई काफी तगड़ी वाली चीज है, आज सच बता रहा हूँ गाइस, मजा ही आ जाएगा आपको। एक और चीज बताने वाला हूँ, ये है एक इलेक्ट्रिक पिचकारी गन। इसको भी हम लोग holi में यूज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको गुलाल लॉन्चर को अनबॉक्स करके बताने वाला हूँ। इसकी पैकिंग देख सकते हो भाई, काफी ज्यादा डिफरेंट है। तो बॉक्स को यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ। अगर आप इन चीज़ों को खरीदना चाहते हो तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तोता वेबसाइट का, वहाँ से जाकर आप चाहे तो इनको खरीद भी सकते हो। तो ये आ गया भाई हमारा धनुष। ये तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट चीज़ है, मेरे को एक बार इसका यूज़र मैनुअल देखना है। काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है, कम्प्लीटली ABS plastic का बना है। और यहाँ पे एक पाउच है, इसके साथ जो चीज़ आती है वो भी अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। फिलहाल इसको किस तरीके से यूज़ करना है ये दिखा देता हूँ। देखो इसको यहाँ पे इस तरीके से रखते हैं हम लोग।
इसके साथ एक बॉल मिलता है, उसको इसके अंदर डाल के हम लोग यूज कर सकते हैं। तो ये बॉल्स का एक डिब्बा भी मैंने खरीद लिया है,
मेड इन इंडिया है पूरी तरीके से। एक्चुअल में ये जो चीज़ है इसको हम लोग गुलाल लॉन्चर के अंदर डाल के यूज़ कर सकते हैं। ये इस तरीके के कलरफुल बॉल्स मिलते हैं हम लोगों को। ये देखो यार, इतने ढेर सारे कलर्स मिले हैं मेरे को इसके साथ। ओ भाई
वाह यार, इसके अंदर से तो एक मस्त खुशबू आ रही है और इसके अंदर जो कलर है वो हर्बल कलर यूज किया गया है।
तो ये जो पाउच है इसके अंदर हम लोगों को डालना पड़ता है ये गुलाल बॉम्ब। 100 से भी ज्यादा बार यूज कर सकते हो। तो इसको एक बार निकाल के भी दिखा देता हूँ। ये इस तरीके से बाहर आता है। ये एक बॉम्ब की तरह ही है, इसके अंदर पता है बहुत सारा कलर होता है। हटा दिया मैंने इसको, यहाँ से इसको निकाल लेते हैं बाहर।
ओके, ये रहा गाइस। देखो अभी मैं जैसे ही मेरे हाथ के ऊपर इसको टैप करूंगा तो यहाँ पे मेरे हाथ पर कलर लग जाएगा। वैसे ही आप जो है इसको ये पाउच के अंदर डालकर किसी के भी ऊपर शूट कर सकते हो। भाई मजा आएगा यार। तो अब इधर है मेरा भाई, तो इसके ऊपर अभी इसको मैं टेस्ट करने वाला हूँ। देखते हैं गाइस ये किस तरीके से काम करता है। ओके, ओ ये <laughs> लॉन्च हो चुका है। एक कलर का यहाँ पे गहरा सा निशान बैठ चुका है। भाई काफी सही चीज मेरे को ये लग रही है। एक और बार ट्राई करते हैं, जोर से पड़ी।
वो दबा के लग रहा है। मेरा भाई यहाँ पे बोल रहा है कि ये उसको जैसे ही लग रहा है उसको एक गुदगुदी सी हो रही है।
बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसके अंदर से। ये देखो ड्राई कलर है, जैसे आप इस तरीके से इसको साफ करोगे और ये चला भी जाएगा। भाई मजा आया मेरे को तो ये प्रोडक्ट यूज करके। ये जो रबर आप देख रहे हो काफी ज्यादा फ्लेक्सिबल है और इसके अंदर जो टेंशन है ये बहुत ज्यादा दी गई है, तो इस वजह से आप काफी दूर भी आपका टारगेट होगा तो वहां तक भी इसे शूट या फिर फायर कर सकते हो। तो ये है हमारा आज का दूसरा वाला होली गैजेट, नाम है एक्सबो। ये एक्चुअल में 2 in 1 product है। इसको यहाँ से मैं ओपन करके दिखा देता हूँ। ओके, ये इस तरीके से ओपन हो जाता है। इसके अंदर देखो काफ़ी ढेर सारी चीज़ें मिल जाती है। ये है हमारा एक्सबो। एक्चुअली इसको थोड़ा सा असेंबल करने की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो किस तरीके से असेंबल करना है मैं आपको थोड़ी देर में बता देता हूँ। इसके साथ हम लोगों को हर्बल गुलाल की इस तरीके की डिब्बियाँ भी मिलती है। 4 अलग अलग कलर्स भी इसके अंदर मेरे को मिले हैं। देखो ये 4 अलग कलर्स है, साथ में एक छोटा सा कंटेनर है, बबल्स बनाने के लिए एक छोटी सी बॉटल भी है, और ये चीज़ें लग जाएंगी हमारी एक्सबो के ऊपर। अभी इसको फिट करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ। फटाफट से ये फिट हो जाती है। इसको लगाएंगे यहाँ पे, ये इस तरीके से यहाँ पे फिट हो जाएगा। अब देखो गाइस, लग रहा है ना एक कमाल का गैजेट। अब यहाँ पे एक स्ट्रिंग भी है, इसको हम लोग यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। ये इधर आ जाएगी और इधर फिट हो जाएगी। अब एक और स्ट्रिंग है, इसको मैं यहाँ से यहाँ पे इस तरीके से लगा सकता हूँ। यहाँ पे एक बॉटल है, इसके अंदर हम लोग पानी में मिलाकर कलर डालना पड़ता है। जैसे कि अभी मैं इसके अंदर पिंक वाला कलर यूज़ करूँगा, थोड़ा सा डालूंगा क्योंकि ये कलर देखो काफ़ी ज़्यादा डार्क है और ये भी कम्प्लीटली नॉन टॉक्सिक है, तो बस इतना सा कलर काफ़ी है। अब इसके अंदर पानी डालेंगे। और एक चीज़ भी है इसके साथ, वो भी दिखा देता हूँ। ये इसका बबल वाला सोल्यूशन है, तो ये सोल्यूशन को इसके अंदर ले लेते हैं। इसको कैसे यूज़ करना है अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये मैंने इसके अंदर डाल दिया, ठीक है। पानी डाल लेते हैं इसके अंदर। वाओ, कलर देखो कितना ज़्यादा गहरा बन चुका है। अब इसको हम लोग फिट करेंगे यहाँ पे। ये हो चुका है यहाँ पे फिट। अभी हमारा एक्सबो कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे ये जो आप छोटे छोटे होल्स देख रहे हो, यहाँ से बबल्स भी निकलते हैं। यहाँ पे एक स्विच भी दिया गया है, तो इसको देखो हम लोग इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। ये इसके अंदर मैंने इसको डिप कर दिया है। अब ये मैं बटन प्रेस करूँगा ना, तो इसके अंदर इस तरीके से बबल्स निकलेंगे। ओ भाई काफ़ी कमाल है यार, ठीक है, ये एक चीज हो चुकी है। अभी इसकी दूसरी तगड़ी वाली चीज मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ये जो पोर्शन है ऊपर आना चाहिए। अब देखो गाइस, इसको ये हैंडल को मैं जैसे ही पकड़ के छोड़ूंगा तो इसके अंदर से इस तरीके से तेज धर्रार पिचकारी निकलेगी। ओ भाई काफी खतरनाक चीज है यार ये तो। ये देखो कलर कितना ज्यादा डार्क है यार ये। ओ my God, ऊपर भी मार के आपको मैं दिखा देता हूँ। ये देखो, अब एक्सबो को मैं यूज करूंगा मेरे भाई के ऊपर। ये देखो बबल्स निकल रहे हैं, साथ में इसके अंदर पिचकारी भी यूज की जा सकती है। मजा आ गया यार, सच बता रहा हूं। जस्ट 2 सेकंड के अंदर ही मैंने इसको भिगो के रख दिया है यहाँ पे। तो अब ये एक और गैजेट है मेरे पास, तो भाई इसको भी यूज करने में आज काफी ज्यादा मजा आएगा। ये मैंने इसको इस तरीके से खोल लिया है, दिखने में कम्प्लीटली एक पिस्टल जैसा ही ये दिखाई देता है यार। बिल्ड क्वालिटी तो इसकी काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है, आप देख सकते हो। इसके अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे कि ये इसका एक कंटेनर है, इसके अंदर वाटर डालना पड़ता है, चार्जर है। अरे यार इसकी बैटरी कहाँ गई? ओके ये रही। ये कम्प्लीटली इलेक्ट्रिक है गाइस, इसको हम लोग बैटरी से चला सकते हैं। ये इसकी रिचार्जेबल बैटरी है। तो फटाफट से इसके अंदर मैं बैटरी डाल के आपको एक छोटा सा डेमो भी दिखा देता हूँ कि ये प्रोडक्ट किस तरीके से काम करता है। फिर आज इसको यूज़ करके holi भी खेलेंगे हम लोग। ये बैटरी मैंने अंदर लगा दी है, ये लग चुका है। और ये जो प्रोडक्ट है देखो यहाँ पे आ जाएगा इस तरीके से। इसको टर्न कर लेता हूँ मैं। इसके अंदर हम लोगों को कलर वाला पानी डालना पड़ता है और ये इस तरीके से लग चुका है। बैटरी को चार्ज करने के लिए, बार बार यूज़ करने के लिए एक चार्जर भी दिया गया है। ये बटन यहाँ पे दिया गया है, इसको हम जैसे ही प्रेस करेंगे और इसको खींचेंगे तो ये बाहर की तरफ आ जाएगा। इसके अंदर हम लोग नॉर्मल वाला वाटर भी डाल के यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आप holi के टाइम पे यूज़ कर रहे हो तो इसके अंदर इस तरीके का कलर वाला वाटर डाल के भी इसको यूज़ किया जा सकता है। देखो अभी इसके अंदर मैं कलर वाला वाटर डाल रहा हूँ। अब ये ग्रीन कलर का holi वाला कलर इसके अंदर मैंने डाल दिया है। ये प्रोडक्ट को हम लोग 3-4 अलग अलग तरीके से भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि निशाना वगैरह लगाने के लिए पर्पज से भी आप यूज कर सकते हो। इसका निशाना देखो कितना ज्यादा परफेक्ट है। अरे बाप रे, वाह! इसके अंदर से जो पिचकारी निकलती है ये काफी ज्यादा पावरफुल है, क्योंकि यार ये कंप्लीटली इलेक्ट्रिक पे काम करता है। देखते हैं ये कितनी देर में भीगता है। ये लो, यार ये तो काफी ज्यादा तेज तर्रार है। ओ my God.
थोड़ी देर में मेरे भाई की टी शर्ट कंप्लीटली भीग चुकी थी। तो इसके अंदर एक चीज मैंने नोटिस की है, ये कंटिन्यूअस पिचकारी को नहीं फेंकता है। थोड़ी देर रुक रुक के देखो इस तरीके से पिचकारी को फेंकने लगता है, जैसे कि गन में से एक बुलेट निकलती है ना, वैसे ही ये भी पिचकारी को फेंकता ही रहता है। चलाने में भाई इसको गजब लेवल का मजा आ रहा था मेरे को। तो
इसका मैं रेंज टेस्ट करने वाला हूँ, देखते हैं वहां तक ये फायर कर पाएगा या फिर नहीं। ओ my God, काफी आराम से वहां तक ये फायर कर पा रहा है। काम करते हैं और थोड़ा पीछे हट जाते हैं। अब देखते हैं गाइस, ये लो मैं इतना पीछे हट चुका हूँ। ये देखो ऊपर भी मैं शूट कर रहा हूँ।
वाओ, इसकी रेंज काफ़ी ज़्यादा दी गई है और ये काफ़ी दूर तक जो है पिचकारी फेंक सकता है। मेरे को इनमें से ये गुलाल लॉन्चर और ये एक्सबो काफ़ी ज़्यादा मस्त लगे, तो आप लोग भी चाहे तो खरीद सकते हो। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है।
तो गाइस आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ आपको इतने ढेर सारे holi gadgets में से कौन सा गैजेट सबसे ज्यादा परफेक्ट लगा। पहला नाम है कुशल, सुंदर, नईम, सुमन, महेश, अनूप, देवशीष, मुकेश, हर्ष, सार्थक। Thank you दोस्तों इतने अच्छे कमेंट्स करने के लिए। अगर दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजिए लाइक, नीचे कर दीजिए कमेंट। बाय दोस्तों।